वो कहते हैं ना, ये तो अभी trailer था, पिक्चर तो अभी बाकी है। तो मोटा मोटी बात ये है कि आप लोगों ने जो अब तक pathaan देखा, tiger 3 देखा, ये वाकई में सिर्फ trailer था, असली पिक्चर तो आना अभी बाकी है। तो इस trailer को देख के तो आप लोग समझ गए होंगे कि war 2 डिक्लेयर हो चुका है और बहुत ही जल्द हम लोगों के सामने आने वाला है। तो जैसा कि hrithik roshan की movie में हमेशा कुछ नया, कुछ बेहतर और कुछ बहुत ही धांसू होता है, उसमें रिपीटेटिव कुछ नहीं होता। अभी मोस्टली अगर ध्यान से अगर बात किया जाए तो जो मसला या मामला टाइगर में था वही चीज़ थोड़ा सा चेंज करके pathaan में आया और वही चीज़ रिपीट करके tiger 3 में आया। तो अब इन तीनों चीज़ों से अगर आप उब चुके हो, पक चुके हो, जिन लोगों को कुछ movie के बारे में समझ में नहीं आता उनके लिए तो अच्छा है, लेकिन जो लोग ध्यान से थोड़ा दिमाग लगा के सोचते हैं उन लोगों ने नोटिस किया होगा। तो आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है, war 2 डिक्लेयर हो चुका है। और इसमें क्या आप लोग जानते हो कि war 2 में विलन के रोल में कौन है? विलन के रोल में है jr ntr, जिसने ट्रिपल आर movie हमें प्रस्तुत की, जिन्हें ऑस्कर मिला, वो हैं war 2 में एज अ विलन। और जैसा कि हम लोग देख सकते हैं कि hrithik roshan की तरफ में war 2 में टाइगर और कैटरीना होंगी और विलन की तरफ में pathaan और दीपिका पादुकोण होंगी। तो चलिए मिल के स्वागत करते हैं war 2 का।